ठीक, अब हम बात करते हैं बैक क्रॉस की, ठीक, बैक क्रॉस के अंदर दो चीज आती है, टेस्ट क्रॉस और आउट क्रॉस, बैक का मुतलब क्या होता है, पीछे, तो F1 जनेरेशन को हम को किसके साथ क्रॉस कराना है, पेरेंट्स के साथ, समझना मेरी बात को, हम लोग यहां पर क्रॉस किसके बीच में कर रहे है, F1 जनेरेशन का क्रॉस किसके साथ करा रहे है, पेरेंट्स के साथ, ठीक, तो जब पेरेंट्स के साथ क्रॉस होता है, किसका, F1 जनेरेशन का, तो इसको क्या कहा जाता है, बैक क्रॉस, मेरी बात समझना, सिंपल, जब हम लोग F1 जनेर dominant pure ढ़ार फम ने लिए तो क्या हो जाएगा तो मेरी पास समुझते रहना जब हम लोग दो हमारे पास दो possibilities बैक क्रॉस का क्या मतलब होता है पहली बात मेरे बता हो बैक क्रॉस किया मतलब है parents के साथ cross F1 generation का cross किसके साथ parents के साथ तो उसको क्या बोलेंगे Bacross F1 generation का Cross Parents के साथ तो क्या कर लाएगा back cross अब मेरी पासमीज ना back cross में कितनी possibilities आ सकती है दो या तो back cross किसके साथ ग्राजा है dominant या तो डूमेन थो तो क्या किसके साथ ग्राजा है sousक्राज अगर मैं dominant parent के साथ ग्राॉख करूँगा तो उसको क्या बोलेंगे out cross अगर मैं recessive parents के साथ cross करूंगा तो क्या बोलेंगे test cross समझे की नहीं ठिक चलो मैं आपको इस diagram में इसमें दिखा के पताता हूँ आप लोग confused हो सकते हैं ठिक बहुत simple सी चीज है ठिक सबसे पहले back cross की बात करते है back cross back cross अब back cross को मैं आपको starting से दिखाता हूँ यह हमारे पास parents थे parents थे parents थे parents कैसे parents थे यह क्या है प्योर टॉल और यह हमारा parents क्या है प्योर दॉर्फ आया नहीं ठिक तो हमने प्योर टॉल प्योर दॉर्फ प्योर दॉर्फ पैरेंट्स की बीच में cross कराया हमको f1 generation क्या मिली capital t small t यह हमारी कौँ सी generation है f1 generation कैसी है capital t small t तो यह हमारे normal cross अब इस cross को parents के साथ करा है ठीक अगर मैं f1 generation का cross किस साथ करा दू पैरेंट्स के साथ तो इसको मैं क्या बॉलूँगा back cross क्या बूलेंगे back cross दिमाग में बठालो कि F1 generation का cross जब parents के साथ कराया जाता है तो उसको क्या का जाता है bad cross ठीक अगर मैं इसको F1 generation को dominant parent के साथ cross करा दूगा तो यह क्या हो जाएगा out cross और अगर मैं F1 generation को recisive parent के साथ करा दूगा तो क्या हो जाएगा test cross समझे की नहीं समझे तिम्पल जीज़ें की नहीं कि parents का cross किसके साथ F1 generation के साथ उल्टा बोल दे F1 generation का साथ किसके साथ parents के साथ तो उसको क्या बोलते हैं back cross back cross के कितने type हो सकते हैं दो अगर dominant parent के साथ तो आउट cross recisive parents के साथ तो test cross मैं सवाल पूछ रहा हूं आप जवाब देना ठीक F1 generation का cross parents के साथ क्या बोलते हैं कि F1 generation का cross dominant parent के साथ F1 generation का cross recisive parent के साथ test cross simple है कि नहीं एकदम simple ठीक अब अब इसमें तुमारे result देख लो ठीक अब हमारा F1 generation कैसे थी capital T small t dominant parents कैसा था capital T और capital T इसके gamits क्या बनेंगे capital T और small t इसके gamits क्या बनेंगे capital T सिर्फ क्या बनेगा capital T इसके बीच में cross ऐसे बना लो तो क्या बन सकता है capital T capital T capital T small t तो जब आउट इसमें हम किसके साथ test करा रहे हैं बताओ आउट यह क्या है आउट cross parent क्या है आपर dominant parent क्या है आपका dominant तो आप से सवाल पूछा जा सकता है कि जब हम F1 generation का out cross करते हैं parents के साथ तो हमें सारे के सारे plants कैसे मिलते हैं टॉल सारे के सारे plant कैसे मिलते हैं तॉल यहां पर लिखी हुई बात है कि जब हम लोग F1 generation का cross करते हैं parent के साथ dominant parent के साथ तो सारे के सारे plant के से होते हैं तॉल ठीक अब हम आविए टेस्ट क्रोव जांग क्या है को बात करते हैं तो टेस्ट क्रोव में हम क्या देगते हैं कि हम लूग किसके साथ quo करा रहे हैं रेसिशिश पेर्ण्स के साथ ठीbt तो, यहां पर При conseq places की साथ नहीं बता हैक तो यहां पर सारी बात आपकी लिख्यों हुई है फिर मेरी बात बता रहा हुआ हो सवाल सुनते रहे ना जवाब देना सवाल कह रहा है कि जब हम लोग F1 जनरेशन का prz les high parents के साथ कराते हैं तो क्या एसको ख़र हम लोग F1 जनरेशन का ख्र 24 dominant parent के साथ कराते तो out cross जब out cross करते हैं तो सारे APS plants कैसे होते ह說 tall ठेख अब मैं बात करूंगा कि जब हम लोग F1 generation का cross recissive parent के साथ कराते हैं तो क्या होता है test cross और test cross का ratio कितना आजाता है 1 ratio 1 clear है कि नहीं what doubt तो वही सारी बातें इसमें लिखी हुई है tall और दौर का ratio क्या हो जाएगा 1 ratio 1 तो यहीं पर सारी कान लिखी है कि जब 1 F1 generation is cross with the parental gene it is known as back cross test cross also is a type of back cross F1 generation is cross with the recissive parent recissive parent के साथ तो back cross test cross अब mono hybrid test cross का ratio क्या आजाएगा 1 यहाँ पर हमने एक ही character लिया यहाँ पर हमने क्या लिया एक ही character तो mono hybrid test cross का ratio क्या हो जाएगा 1 ratio 1 सवाल जला सा बतलेगा सवाल कह रहा है कि die hybrid at all red plant का cross कराया गया dwarf and white के साथ सवाल देखना सवाल देखना सवाल बिलकुल समझना आप सारी चीज़े समझ में आ जाएगे ठीक अब सवाल कह रहा है हमारा कि die hybrid tall and red तो die hybrid tall and red का genotype क्या होगा die hybrid यह क्या हो जाएगा आपका die hybrid तुनते रहना die hybrid die hybrid tall and red तो यह ब्लांट क्या है आपका die hybrid tall and red कोई दिक्कत नहीं पक्का है यह ब्लांट क्या आपका die hybrid tall and red चलो अगल अगला कह रहा है कि इसको cross कराया गया dwarf white के साथ dwarf white तो dwarf white का क्या हो जाएगा small r small t small t small r and small r तो यह back cross नहीं लग रहा है यह आपका क्या है f1 generation और यह आपके क्या है recisive parent तो यह आपके test cross है कि नहीं अरे एक प्रकार का back cross test cross है कि नहीं हाँ या नहीं yes or no it is a test cross ठीक कैसा test cross है die hybrid test cross यह क्या हो जाएगा die hybrid test cross die hybrid test cross का result कैसे करेंगे इसके gamit क्या बन जाए आंगे आपके चार गैमिट्स बनाओ capital T capital R capital T small r small t capital R small t small r इसका gamit क्या बनेगा small t small r इसका gamit सिर्फ और सिर्फ एक बनेगा और इसका gamit क्या बनेगा small t और smaller तो क्या लिखो कि capital T capital R लिखते रहते हैं ठीक कि अभी क्यों जाएगा आपका टॉल्रेड तो अनुक आया नहीं अब मैं सवाल कुछ रहा हु फटाफट सारे जवाब देना। जब हम लोग f1 जनेरेशन को प्रेंट के साथ क्रॉस करते हैं तो तो क्या कहता हैं बैक रस f1 generation with parent back cross f1 generation with dominant parent out cross f1 generation with recessive parent test mono hybrid test cross का ratio one ratio one die hybrid test cross का ratio one ratio one ratio one ratio one ratio one clear or not पक्का ठिक तो यह आपका test cross bat cross और out cross है clear है कि नहीं ठिक तो हमारे तीन points आपके clear हो गए ठिक तो वही सारी बाते यहां पर लिखी हुई है कि आपको cross कराएंगे सारे result die hybrid test cross ratio क्या हो जाएगा वन रेशियो वन रेशियो वन रेशियो वन ठिक अब दो तीन सब्द हैं मैं आपको सब्दों के बारे में बताता हूं ठीक अब आता है ऐलिलिक नौन ऐलिलिक जैनिक इंटर जैनिक सारी चीज़े समझे ना सारी बात है चलू मैं आपको कुछ नहीं नहीं चीजे बता रहा हूं समस्ते रहना थीक यह मैं टितलिया बना रहा हूँ यह मैं क्रोमोजोम यह माल लुटाओं मैं एक क्रोमोजोम है दो दूसरा क्रोमोजोम ठीक चलो मैं इस क्रोमोजोम को एक क्रोमोजोम माल ले रहा हूँ एक क्रोमोजोम को दो क्रोमोजोम अभी तक जो मैंने चीजे पढ़ी अभी तक तुमने चीजे पढ़ी वो सेम क्रोमोजोम के बारे में थी तेजी सेम क्रोमोजोम सेम जीन्स के बारे में थी मेरी पास समझेना अभी तक जो भी तुमने इंटरेक्शन पढ़े हैं वो जिसायत तुमने किसकी बात करूँ मैं बात करता हूँ लॉफ डॉमिनेंस लॉफ सेग्रीगेशन लॉफ इंडिपेंटेंट असौर्टमेंट को क्लावज प्लीटीड मल्टीपल ज़ुलीजन प्लीट्रोपि जो आपनी सारी कि सारी चीजन अबहीं पढ़ी है वह मेरी पास समझना यह अच्छा ये और यह दोनों सेम क्या जाएगा तेम जीन यह क्या हो जाएगी आपकी जीन एक जीन के कितने क्रेक्टर हो जाएंगे द Allylic With tragenic Intra मतलब kya within the same gene na Intra मतलब within the same gene तो अभी तक आपने जितनी भी सारी चीज़े पढ़ी वो earthly ती allowique का मतलब kya 1 ऐलीलिक और और फिर intergenic अपढ़ीствен उसलिसफे sayam genes के बीच में association बढ़ा same gene के बीच में क्या पढ़ा आपने association साफ़ीाशन अभी तकनो आपने बीच में पढ़ा सेंजींस सेंजींस अब मैं बात करूंगा 1 यहाँ और तो यह दूसरी प्रॉमोजोम की ज़िंज हो गए की नहीं और दूसरी जीन हो गए की कैस Oops नहीं ठिक यह दूसरी जीन हो गई तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं इंटर जनिक क्या लिख सकते हैं इंटर जनिक इसका दूसरे के आम क्या लिख सकते हैं ली लिक क्या लिख सकते हैं 9 maybe try to understand my point ठिक मैं आपको चेहना चाहा रहा हूँ कि अभी तक जो आपने चीजे पड़ी वह सेम जींस के बारेcción parks सेम में आपने पड़ी वह किसंे बीच में पड़ी तो जब सेम जीनस की कि बात करते है तो इसको कैसा इंट्राइचन भी होता है अभी जो हम interactions पढ़ेंगे और किसके बीज में पढ़ेंगे दो अलग अलग जीन्स इसको क्या बोलेंगे इंटरजेनिक या फिर नॉनलेलिक यह उठाओ और लिखो सब लोग पहले इसको लिख लो ऐसे ही अलग अलग कलर का इस्तेमाल करना और लिखना तो आप अगर बाद में देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कुछ समझ में आ रहा है पढ़के आना सब लोग अब मंडे को सब लोग पढ़के आना सबसे पूछा जाएगा ठीक है वीडियो जाल दे जाएंगी जिसने नहीं पढ़ा है वो सब कुछ देख लेगा लेकिन सब लोग मंडे को पढ़कर आएंगे ठीक है अभी तक हम लोग एक जीन के बीच में इंट्रेक्शन की बात कर रहे थे तो एक जीन के बीच में इंट्रेक्शन को क्या बोल सकते हैं एलिलिक या फिर इंट्राजेनिक अब हम लोग दो अलग अलग जीन के बीच में इंट्रेक्शन की बात करेंगे तो हम उसको क्य बोलेंगे इंटर जैनिक या फिर नॉन एलेलिक यह सब्दा है इसलिए मैं इस सब्द को समझा दे रहा हूं अब हम आगे चलके बढ़ेंगे सारे के सारे इंटर जैनिक या नॉन एलेलिक इंटर एक्शन्स ठीक दो डिफरेंट जीन्स जो अलग-अलग क्रोमोजोंस पे हैं उसके बीच में interactions की हम बात करेंगे ठिक दुखलिया सबने दङ दुखलिया सबने ठिक तब हम पढ़ेंगे नॉन एलेलिक जैनिक इंटर एक्शन इंटर जैनिक या फिर non-allylic genetic interaction तो सबसे पहले आ जाती है complementary gene अभी तक जो तुमने सारे loss पढ़े सारे के सारे loss यहाँ पर काम नहीं आएंगे क्यों? क्योंकि हम दो अलग-अलग genes के बारे में बात कर रहे हैं अभी तक हम ने किसके बारे में बात की थी? same genes तो हम same genes के बारे में बात कर रहे थे तो आपके mental के सारे loss लग रहे थे वहाँ पर थोड़े बहुत exceptions थे अब यहाँ पर हम दो अलग-अलग genes के बारे में बात कर रहे हैं तो यहाँ पर आपके mental loss का application नहीं होगा यहाँ पर जो gene है मैं ऍजो आपको दो काम याद रहाद रहा है पहली बात स्के इंत्रेक्सन का नाम है इस इंत्रेक्षन कहले एक जामपल है ओर इसंत्रेक्षन का क्या रेशी ब्रशियो है सिर्च पillonप्यटो और इस तीन फासानी स्याद रख सकते अगर आप संजेंगे तो ठीक, तो सबसे पहला interaction की बात की जारी है, complementary gene, जिसे की पती और पत्नी, एक दूसरे को क्या करते हैं, complement, पती पत्नी किसके लिए होते हैं, एक दूजे के लिए, तो अगर आप से पूछा जाए, complementary gene क्या है, तो क्या बोलेंगे, एक दूजे के लिए, अब कैसे एक दूजे के मैं आपको बताता हूं, santy से सुनते रहना, ठीक, सबसे पहले एक precursor था, सबसे पहले क्या था? Precursor, हसने का नहीं, चुप चाब, santy से सुनने का भी, ठीक, तो ये क्या है, precursor में एक enzyme काम करता है, enzyme C, कोई एक precursor है, उस पे कोई एक enzyme काम करता है, enzyme C, तो क्रोमोजन बन जात करता है intermediate intermediate पे दूसरा जीन काम करता है दूसरा एंजयम काम करता है तो वो क्या बन चाता है आपका प्रोड़क्ट एंथ्रोसाइन अब मेरी पास समझना ठीक सबसे पहले complementary gene का example है लथायरास ओड्रेटरस क्या एग्जांपल है लथायरास ओड्रेटरस का हम क्या बोलते हैं और sweet pea काम्प्लिमेंटरी जीन का एक्जाम्पल है sweet pea कहता है कि मेरे flower का color परपल तब होगा जब मैं चाहूंगा और मेरे flower के color को purple बनाने के लिए मुझे कितनी जीन की जरूरत है? 2 कितने जीन की जरूरत है? 2 तो एक precursor gene है precursor पे gene C act करता है तो C enzyme बनाता है तो chromosome बनता है इस chromosome को anthrocinine यहीं कि anthrocinine एक pigment का नाम है pigment क्या और anthrocinine क्या नाम है? एक pigment और pigment क्या देगा? color तो sweet pea का color purple किसके वज़े से होता है? anthrocinine anthrocinine कब बनेगा? जब enzyme C और enzyme P साथ में काम करेंगे तब अगर दोनों मैंसे मैं एक भी enzyme को क्या करूँ? हटा दूँ तो क्या anthrocinine बन पाएंगा? तो इसलिए क्या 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 दोनों जब साथ में आएंगे तभी काम होगा मेरी बास सुन में रहे कि नहीं? कि जब दोनों के दोनों gene जब दोनों gene साथ में आएंगे तभी काम होगा तो मतलब gene एक दूज़े के लिए बने हुए हैं तो complementary gene का मतलब क्या हो जाएगा? एक दूज़े के लिए और कौन कौन से gene एक दूज़े के लिए? gene C और gene P clear है कि नहीं? अब मेरी बास समझना सांती से देखते हो एक दम बहुत ही आसान है आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा अब यहाँ पर आप क्या देखते हैं? कि यहाँ पर क्या है? capital C capital C और यहाँ पर क्या है? small P small P यहाँ पर क्या है? small C small C यहाँ पर क्या है? capital P Capital P, ठीक मैंने कहा, Gene एक दूजे के लिए बने है तो जब दोनो capital नहीं है, इसमें C capital है, लेकिन P क्या है? Small, तो भी flower का color कैसा है? White, यहाँ पर क्या है? C क्या है? Small, P क्या है? Capital, तो भी color क्या है? वाइट सबस्क्राइब तक दोनों कैपिटल नहीं होंगे जब तक दोनों डाउमिनेंट नहीं तब तक लर पर पुर नहीं होगा व्हटार यानि Nh कि दोनोंगा कंगे जब दोनोंगा ह साथ में काम करेंगे समझ मैं फीली बात यह निए पाका है ठीक मैं आप से इतना कहना चाह रहा हूं कि C और P नाम के जीन C और P नाम के जीन एक दूजे के लिए बने हुए हैं और जब यह जीन साथ में आते हैं Capital बनकर तभी यह काम करते हैं इसका एक एक्जामपल हमने लिया कि हमने लथायरिस और डेटर्स हैनि कि यह स्वीट बीके दो फूल लिए और दोनों फूल कैसे थे वाइट क्यों वाइट थे क्योंकि उनके अंदर जीनोटी बी कंस्टिट्टोमेंट क्या था यह कैपिटल था यह स्मॉल यह स्मॉल थे क्या था क्युक्त अब इनके बीच में क्रॉस कराया गिया तो cb कैपिटल आ गया और pb कैपिटल आ गया तो क्या हो गया था और कि जब तक C और P साथ में नहीं आएंगे तब तक flower का color purple नहीं होगा यहां पर C और P साथ में नहीं आए यहां भी C और P साथ में नहीं आए लेकिन यहां पर C और P साथ में आगे flower का color क्या हो गया purple तो यह तो हमारी F1 generation थी यह हमारी F1 generation थी अब हमने का किया, यह हमारी F1 generation है, अब हमने F1 generation के बीच में क्या करा दी, selfing, क्या करा दी, selfing, selfing का मतलब क्या है, cross, F1 generation के बीच में क्या करा दिया, cross, हमने F1 generation के बीच में cross कराया, इसके gamete से बन जाएंगे, और इसके gamete से बन जाएंगे, तो हमने cross करा के देखा तो जब हम complementary gene का cross करते हैं तो complementary gene का cross करते हैं तो हमारे पास कितने full white आते हैं कितने full purple 9 purple और 7 white आप इसको तुरंट die hybrid cross में जाओ उसमें देखो tall और red plant कितने होते थे no तो यहाँ पर दोनो capital कब आएंगे कितने condition में no बाकी सारी condition में या तो एक capital रहेगा या तो यह small रहेगा आया नहीं याद आये कि नहीं तो यहां पर रिश्यो क्या हो जाएगा अपका purple white परपल वाइट का रिश्यो क्या हो जाएगा 9 ratio 7 पक्का मेरी बास समझ में थिक मैं देशी वाजा में एक और example देता हूं कि जो गूंगा होता है वो बहरा भी होता है जो तो हमारी डेली लैप में human gene के अंदर एक complimentary gene पाई जाती है deaf और mute की तो deaf और mute की gene तभी काम करती है जब दोनों gene साथ में आती है जब दोनों gene साथ में आगी तो आदमी साथ में गूंगा और साथ में बहरा भी होता है तो गूंगे और बहरे की भी gene एक दूजे के लिए बनी क्या लिखा है अब दोखो complimentary gene का मतलब क्या है कि two independent dominant gene independent gene unable to express independently नहीं कि C gene अपना काम नहीं कर पा रही थी पी जीन भी अपना काम नहीं कर पा रही थी लेकिन अगर C और P साथ में आ जाते तो तो काम हो जाता था ठीक इसका एक example क्या है deaf and mute यह humans में देखा जाता है clear है कि नहीं पक्का तो complimentary gene से आप क्या समझें एक दूजे के लिए complimentary gene का मतलब एक दूजे के लिए ठीक अगर मैं आप सुक्का कालियाद दिलाओ कि incomplete dominance का मतलब क्या था ना तेरा ना मेरा यानि कि beach का यानि कि क्या हो जाएगा pink co-dominus का मतलब क्या था तेरा भी और मेरा भी तो क्या निकि रोन white और red दोनों के patches अगर मैं बात करूंगा complimentary gene की तो एक दूजे के लिए यानि कि दोनों gene साथ में आएंगी तब ही काम होगा clear है कि नहीं समझ में आ रही बात है ठीक तो आप एक सवाल है सवाल करके दिखाओ सवाल ही है सवाल आता है सवाल करते रहें दोगों जितने सवाल करोगे उतनी अच्छी genetics आपकी रहेगी मैं कर रहा हूं कि copy में जितनी चीज़ा लिखे हुई है अगर आपके maximum सवाल हो जाएंगे लेकिन आप सवाल गलत कर दोगे अगर आप सवाल की practice नहीं करोगे तो अब little c, small c, small p और small p के बीच में ठीक सब लोग करो इसका cross फटा फट लास्ट में small p small p है चलो इसको मैं थोड़ा आगे लिख देता हूं ठीक एक सब लोग मुझे बताना आप मुझे बताओ कि अगर मेरे पास यह दो अलग अलग कलर के flower हैं इनके बीच में मैं क्रॉस कराओ तो कितने flower purple आएंगे कितने flower white आएंगे ठीक यहां पर test cross का result मत यूँ उसकर लेजग जाना आप टेस्ट क्रॉस नहीं आपको box बना के करना है क्योंकि यह डाय है अब तो है नहीं और यहां पर complimentary gene की बात की जा रही है ठीक तभी आप solve कर पाएंगे ठीक है कि यहां से एक नहीं बनेगा ठीक है ठीक है ठांत रों ठांस करो अच्छी इत्मत करो अच्छी जो मैं box बनाता हूं इस box को क्या नाम दिया जाता है पनेट स्क्वाइर बॉक्स को क्या बोलते हैं पनेट स्क्वाइर स्यंटिस्ट का नाम है पनेट स्क्वाइर इन दोनों की बीच में क्रॉस करना है ऐसा नहीं कि इनकी एफ़न जेनरेशन बना के क्रॉस कर रहा हूं इन दोनों की बीच में क्रॉस किया गया है ठीक है देखो बड़ा आसान है ठीक बहुत ही आसान है ठीक है बहुत ही आसान है कैसे आसान है इसके कितने गेमिट बनेंगे दो कैसे बन रहते इसके कितने इसके दो इसके चार गेमिट मां बन जाएंगे बता हूं capital C capital P capital C small P small C capital Pers मॉल्डी को देख थीक इसके गेमिट क्या बन जाएंगे capital C small P capital C हम of a small c hugely more P अब फटा फटत solve कर लो आगया ठीक तो इसका result क्या आया बताओ क्या result आएगा pass ratio 3 अब तुम निकालो 5 ratio 3 कैसे आएगा देखो इसमें capital c capital c capital p small p capital c small c capital p small p capital c capital c small p small p capital c small c जहां पर गला तोगा बताना ठीक small p small p capital c small c capital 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 रुख जाओ just a second capital c small c capital p small p small c small c capital p small p capital c small c small p small p capital c small c small c small p small p और small p अब यहां पर तुम्हें क्या देखना है कि कौन कौन से में capital c c or small capital c capital p साथ में आएं ठीक मैंने का बोला जीन क्या एक दूजे के लिए तो एक दूजे के लिए कैसे बनेगी जब c or p capital में साथ में आएंगे इसमें c or p capital आया नहीं इसमें c or p capital है हां और एक जगा और होगी यहां पर ठीक क्या टीन जगा तो टीन जगा क्या हो जाएर की सी और भीतीया हो जएगे साथ में ठीक तो वाइट grape bye white Oklahomacja कोईट इगा 5 रेशियो थी ठीक किया आगया अटी तुन नहीं यह कौन सा ख्रस था चाहिए कि थो में क्या किया दिखाओ दो कि सभ सभ सक्रांस करूड क्यों क्या इमानानित़िए व्यवैकर म्तनु cię क्रॉस तूट姐 कि अब तुम लोग ने हो सकता एकाथ ज्यादा बना दिया हूं आया नहीं क्लियर है कि नहीं है थिक तो हमारे यह हो गया कॉंप्लिमेंटरी जीन समझ में रहा कुछ बहले ही दोखो आज जाके पढ़ना मंडे को आके पूछना मैं फिर से बताऊंगा जितने भी डाउट्स होंगे इस चैप्टर के मैं दस बार बताऊंगा पर आप लोग गलत दमांगा तुमारा वाइट पर प्रपल रेशु का जाएगा फायब रेश्यो 3 अब सुनो मेरी बात ठिक कॉंप्लिमेंटरी जीन में आपको क्या रख ना है कॉंप्लिमेंटरी जीन का पहले एक्जांपल क्या हो जाएगा लेथायरस और डरेटास कॉमन नेम सूइट पी सकता सथ मैं अपना color बदलोंगा नहीं। तो यह क्या हो जाएगा complimentary genes, complimentary gene का ratio क्या है? 9 ratio 7 खतम अब हम आगे की बात करते हैं। हम आज आते है duplicate genes क्या आती है? duplicate genes है अभी तो complementary मतलब कैसे हो रहा था? ग्यूते is, मेरी बास सुनना दो मैसे एक gene अगर capital है तो काम हो जाएगा दो मैसे कोई भी gene भी काम कर देती है फ़र एक्जामपल अगर मैं बताना चाहूं कि सबस्टेट था कोई सबस्टेट सबस्टेट से हमें कोई product बनाना था ठीक सबस्टेट से हमें क्या बनाना था कोई product और इस प्रोड़क्ट को बनाने के लिए एक enzyme चाहिए होता है enzyme X enzyme का नाम है और इस enzyme को बनाने के लिए दो gene responsible है एक gene A है और एक gene B है मेरी बास समझते रहे ना बहुत ही simple मैं क्या कह रहा हूं कि एक कोई substrate से हमें क्या बनाना है product और substrate से product बनाने के लिए किसके जरू होते है कोई एक भी रहेगा तो काम हो जाएगा समझ पार हो की नहीं मेरी बात complimentary gene क्या कहती है एक दूजे के लिए duplicate gene की से दिए दोनों में से कोई एक भीगवा तो काम चल जाएगा तो अभी हम देखते है फटा-फट इसको तो बहुत आसान है इसका एक्जांपल होता है capsule पूरा तुम्हारा होता है triangular shape एक triangular shape का flower रहता है एक top shape का flower रहता है तो मेरी बात समझना full के अलग-अलग shapes की बात होती है duplicate gene का ना duplicate gene का example है आपका capsula versa pestoris जिसको shepherd purse नाम से जाना जाता है shepherd purse के full दो तरह से हो सकते है एक triangular हो सकते हैं एक top shape हो सकते हैं ठीक तो अब triangular बनेंगे कि top shape बनेंगे किस बात पर निर्वर करता है ठीक अब triangular full के लिए तुम्हारी gene क्या थी capital A capital B capital B top shape के लिए क्लिए small a small b small b इन दोनों के बीच में cross कराएगे तो क्या जाएगा दोनों क्या है capital तो full कैसा है top shape ठीक है गलत लिख दिया यार triangular होगा यह यह क्या हो जाएगा यह यह आप बर triangular फूल कैसा हो जाएगा यह आप बार triangular ठीक तो मेरी बास समझना जब दोनों मेंसे कोई इक भी capital रहीगा तो फूल कैसा रहीगा triangular dominant कोन है dominant कोन है तो फूल कैसा हो जाएगा triangular ठीक अब हमने इसके बीच में cross किया तो यही तो cross बनेगा यही तो cross बनेगा अब किस पूरे cross में तुम एक एक बात रखना मैंने क्वोला दोनो में से कोई एक capital हो गा तो एहां पर किसे कोई जूने one एक ही कंडिशन में फूल का कलर कैसे हो जाएगा तो अब मेरी बास सुनना तो आपका डुप्लिकेट जीन का रेशियो कितना हो जाएगा 15 रेशियो 1 है क्योंगे लिए इसका तात पर यह है कि जब दोनों कि दोनों जीन साथ में काम करेगी तभी दोन्स का में लेख लाईके इग्जांपेट ऑप्रस क्या है 15 रेशियो 1 समझ में आरी बाते हैं अब थोड़ा सा आगे और टेड़ा हो जाता है अब आगे हम पढ़ेंगे epistatic gene यह थोड़ी सी टेड़ी है इतनी सारी चीज़े clear है तभी यह पढ़ाऊंगा क्लियर कि नीए कॉंपलिमेंटरी gene ऑगे दुपलीकेटफ में किसी को कोई डाउट है उस लड़के को कुछ भी नहीं समझ को आ रहा हूं अब रहे हैं पक्क है थीक यह थैरे orderatus का दूसरा नाम क्या होता है लेठाइरस orderatus को और क्या कहते हैं नहीं पता चलो मुझे बताओ एक सवाव बताओ back across क्या होता है हाँ रेसिसिप क्रास वाला नहीं मैं तो करना dominant वाला भी हो सकता है नहीं होता है होता है थोड़ा ध्यान से सुनो तुम थोड़ा वह तुमने सुना है ठीक अब आती है बात epistatic gene की अब बात आती है epistatic gene की मेरी बास मज़ेंगे अभी तक हम दो-दो genes की बात कर रहे है ना अभी मैंने complementary gene में भी दो gene की बात की हमने duplicate gene में कितनी gene की बात की दो ठीक तो यहां पर बात की जा रही है कि दो genes की बीच में interaction की बात की जा रही है अब हम पढ़ेंगे epistatic gene epistatic gene में हम किसकी बात करेंगे दो की epistatic का मतलब होता है चुपाने वाला epistatic gene क्या हो जाएगी चुपाने वाला एक आता है dominant epistasis एक आता है recisive epistasis तो सबसे पहले epistasis का मतलब समझते हैं तो epistasis का मतलब कहता है कि the expression of one gene is masked by the another gene इसका मतलब क्या है कि एक gene काम करने जा रही थी मान लो एक सब्सक्राइब एक जीन कोई काम करने जा रही थी माइस को कुकूरबिटा पीपो है अगला एक जामपल तो एक जीन काम करने जा रही थी वह फ्लावर को कोई color देने जा रही ते लेकिन दूसरी जीन का काम किसी दूसरे जीन की दोरा क्लिया जाता है धक दिया जाए तो उसको we can expect a लिए ऐपीेस्टेटिक जीन माने का बोला एक जीन का काम दूसरे जीजन का करने जा epistatic gene मैंने क्या बोला सुनते रहना थिक इसमें का कर जा रहा है किसी एक gene का काम दूसरे gene के द्वारा का कर लिया जा रहा है धक दिया जा रहा है तो इसको क्या बोलते है Epistasis, जिस gene का काम धखा जा रहा है, उसको क्या बोलेंगे? Hypostatic, जिस gene से काम धखा जा रहा है, उसको क्या बोलेंगे? Epistatic, समझ पार हो कि नहीं? ठिक, तो ये तीन पहले सब्द समझ रहे हो, Epistasis का मतलब होता है, कि एक gene ने दूसरे gene के काम को क्या कर दिया? धख दिया, मास्क कर दिया, मास्क का मतलब क्या हो गया? धख दिया, तो जब एक gene दूसरे gene के काम को धख देती है, तो इसको हम लोग क्या बोलते है? Epistatic gene, जिस gene का काम धखा जाता है, उसको क्या बोलते है? hypostatic, जिस genes से काम धखा जाता है उसको epistatic, बास समझने हैं कि नहीं, ठीक, तो मैं सवाल पूछ रहा हूँ, सवाल का जवाब देना, जब एक gene का काम दूसरे gene के काम से धख दिया जाये, तो उसको क्या बोलता है, epistaxis, ठीक, अब मेरी बास समझने है, जिस gene का काम धखा जाये, इसको क्या बोलता है, hypostatic, जिस genes से काम धखा जाये, वो epistatic, clear, अब हमारे पास आते हैं, दो condition, एक आती है, dominant epistasis, और एक आती है, recissive epistasis, ठीक, अब हम सबसे पहले बात करते है, dominant epistasis की, dominant का मतलब क्या हो जाएगा, dominant वाला, किसको धख लेगा, बाकी सारे को, recissive वाले में क्या हो जाएगा, recissive वाले ठाकेगा, हाँ या नहीं, dominant वाले में कौन ठाकेगा, dominant, recissive वाले में कौन ठाकेगा, recissive, simple, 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 समस्ते है रहे न, ठीक, तो when epistatic gene is dominant, जब जो ठाकने वाली gene थी, वो dominant थी, और इसका काम ये धख दे, example देखो कि तो समझ में आएगा, इसका example ह कुकुर्बीटा पीपो, कुकुर्बीटा पीपो एक fruit होता है, fruit के color की बात करते है, ठीक, कुकुर्बीटा पीपो को हम बोलते है, normal नाम में, summer squash, ठीक, summer squash, एक fruit का नाम है, ठीक, अम मेरी बास समझ में, वाइगा, तो full का color कैसे आजाता, yellow, small y होता तो green, लेकिन अगर W आ ज यहां पर कैंपिटल वाय रहे है है यहां पर क्लर क्या यहां पर किया होना चाहिए था ईलो किन दख दिया capital W nे आ हायँ नहीं इसके अंदर किया है small y इसका कैसा है small y लेकिन इसके color को क्यों नहीं डख पाए क्यों कि W किया है small समझ पा रहे हैं मेरी बात को की नहीं थीक तो कि यह कर पाया यह तो मैंने का मतलब सब लोग समझों कि नहीं अब ही उपीस्टैसिस का मतलबा सब लोग समझों की नहीं एक जीन के काम को दूसरे जीन के ने ठग दिया तो जब gina ke German डारी स्मझ हुना सुन्हें रहेर ना सारी जीजे समझ में आजाएंगी कि इसका एक्जांपल ता को कुकॉरबटा पीपो में ओता है कि अगर CPTđ कलर क्या होता i get i prefer info इसमाल वाय दाता दो Wiran लेकिन अगर टी डील्डड अजया तो क्रॉंजय गाśवाइगा वाइट। यहां पर देखो वाइट फूल को किस साथ क्रॉंज कर आ रहे हैं, वाइट फूल्ड को किस के साथ क्रॉस कर आया गया यहां पर क्या किया हा गया proposals bridge जब B capital W आएगा तो color क्या हो जाएगा White तो जब हम White को Green के साथ Cross कराते हैं तो color क्या जाता है White ठिक अब इसके हमने यह हमारा आगया F1 Generation F1 Generation के बीच में मैंने क्या किया Selfing F1 Generation मैंने क्या कि Selfing अब F1 Generation के बीच में मैंने क्या की Selfing तो हमको यह table मिली अब इस टेबल में आप क्या देखेंगे अब थोड़ा सा गड़बड है टेबल जाना आप अपने हिसाब से टेबल बनाना ठीक अब इस टेवल में बनाओगे तो मैं आपको बस दिखाना चाहर harder कि कहां कहा पर केपिटल है यहां पर केपिटल है यहां पर है यहां पर हैं तो जहां पर ही मैं एरो खीचुछ 하세요 यहां पर कहीं ना कहीं एक कैपिटल डबलु होगा कि नहीं अ लोगा और एक भीetson काम को थख लिया हैनि कि case स्थीन के काम को थख लिए स्थी उसने इसके काम को ट्रग दिया लेकिन इसके काम को क्या कर दिया one कब भी को dominant gene हमारे काम को ढग दे तो इसको क्या बोलेंगे dominant epistasis और जहां पर भी capital W होगा वहां पर color कैसा हो जाएगा white यहां पर आप देखें यहां पर सब जगा क्या है small w लेकिन अब small w में दो चीज़ है यहां पर क्या है capital यहां पर भी क्या है capital यहां पर भी क्या है capital वाई तो इन तीन फूल का color क्या हो जाएगा yellow और इस फूल का क्या हो जाएगा green बास सुन में रही कि नहीं तो अगर आप से पूछे कोई कि dominant epistasis का exam ratio क्या होता है तो 12 ratio 3 ratio 1 white yellow और green समझे की नहीं क्लियर है की नहीं समझने वाली simple सी चीज थी कि नहीं तो आप क्या देख रहे हैं देखो इसके बीज में किस किस के बीज में cross कि आगा तब छोड़ देना एक सिर्फ और सिफ रेशियों पर focus करना ठीक है सिर्फ और सिफ रेशियों पर और concept का कहना चाहा रहा है उस पर तो अभी तक मैंने आपको तीन से बताई है अभी तक मैंने आपको सबसे पहले बता साया क्या मैंने आप होता है आपको duplicate gene फिर कौन सी dominant epistasis तो complementary gene में क्या हो रहा था दोनों gene साथ में आ रहे थे तभी काम हो रहा था ratio क्या था 9 ratio 7 दूप्लिकेट जीन में दो में से कोई एक जीन भी काम कर रहे थे तो क्या जा रहा था result positive रेशियो क्या था 15 ratio 1 dominant gene में क्या था dominant gene hypostatic gene को क्या रहे थी धग तो ratio क्या रहा था 12 3 1 clear अब हम अगली बात करते हैं recessive epistasis कि किसकी बात करेंगे recessive epistasis की ठीक तो when recessive epistatic gene must the hypostatic gene यहां पर जब condition recessive होगी जब condition क्या होगी recessive तभी काम हो पाएगा अभी यहां पर देखें अब यहां पर mice की बात आ जाती है mice coat color of mice चूहे के रंग तो चूहे का रंग मतलब C मतलब क्या था color color क्या हो जाता था gray और यह हमारी क्या थी epistatic gene तो अब यहां पर देखें यह देखू चूहे के रंग की बात आती है चूहे का रंग तीन तरह से हो सकता है या तो black color का या तो gray color का या तो आपका white color का ठीक चूहे के कितने रंग हो सकते हैं तेन वैसे अलग-अलग brown brown अलग-अलग प्रजाती है मतलब मैं एक प्रजाती की respect की बात करना हूं ठीक तो अब मेरी बास समझना इसमें ठीक colored mice colored mice का मतलब क्या था उसका color कैसा था black ठीक तो black color को किसके साथ क्रॉस कराया गया white black को किसके साथ क्रॉस कराया गया white यह white क्यूं है कि यह कौन सी जीन है रेसेसिफ जीन इसके एफेक्ट हो क्या कर लेगी तो क्या हो जाएगा वाइट यहां पर यह रेसेसिफ नहीं है तो इसके काम को ढख नहीं पाएगा समझ पा रहे हो कि नहीं ठीक तो सिंपल जब क्रॉस करोगे तभी समझ में आएगा ठीक तो इसमें तो इसका यह सीक्वेंस था, वाइट मास में, देखते हैं कि यह कोईसी जीन हो जाएगी, रेसेसिव, इस रेसेसिव जीन ने इसके काम को क्या कर लिया, ढख दिया, थिक, तो इसका कलर कैसा हो गया, वाइट, वाइट कलर को अलबिनो भी बोलते हैं, एलबिनो, एक बिमारी करने होती सभी और आज़ी और अलबिनो ब्सक्राइब को क्या होती हो जाती है नियुक्णा की बात करूँ काल और यह किया कि ना पूर्ब्सक्राइब कर घ्लाइब को मतलब रेंडि मैंच का मतलब क्या उतरेक्षै जेए माइस वाइट क्यों था यह कों सी जीन थी रेसिसिव यहां पर क्या दिख रहा है रेसिसिव एपीस टैसिस ठीक अब हम आप क्या क्या रहे हमने इन दोनों को क्रॉस किया तो हमारी यह एफ-1 जनरेशन आई एफ-1 जनरेशन में C भी और तो इसका Tapi एवी तो इसका क्लइर ऑजाएगा mejl İCI. जब क्पिटल सी क्पिटल एति तो तो क्लर क्या हो जाता था अभी आप देख़ेंगे सारी चीजे अब आपने क्रोस किया किया इसके बीच में ठीक आपने क्रॉस किया इसके बीच में क्या हो जाइगा अगावटी तो यहाँ पटिई यहां पर हो आट यहां पर मुपर टो णिमया होती करोऊ कैसा हो जाएगा इसका भी कलर्ड ठीक यहां पर क्या है कैपिटल सी कैपिटल सी कैपिटल सी कैपिटल सी ठीक इसका भी क्या एगाउटी अब मेरी पास समझना अब जो बाकी बचे जिसमें कैपिटल सी के साथ स्मॉल यह आ रहा है तो कलर क्या हो जाएगा अब यहां पर तो इन चारों का रंग कैसा हो जाएगा अलबीनू इन सब का इन कियो हुआ रहा है क्यूंकि हमें आप क्या देखने को मिल रहा है रेशिशिव देखते हैं कि जब recissive gene काम को ढग दे तो उसको क्या बोलेंगे recissive epistasis तो आप रेशियो देखते हैं एगाउटी colored और albino का तो एगाउटी colored और albino का रेशियो आपता है 9 ratio 3 ratio 4 ठीक एगाउटी colored और albino का यह ratio होता है clear है कि नहीं सारी चीजें बताओ कोई दिकत तो अभी तक जो हमने चीजें पढ़ी वह आप बताते रहे ना सबसे पहले हम आज अभी हमने जो बात की हमने बात की intergenic intergenic या फिर non-allylic non-allylic interaction की तो non-allylic interaction हमने देखें अब intergenic सबसे पहले की देखा कॉंपलीमैंटरी जीन करेमिंट क्या कहते हैं एक दूजे के लिए乾 एक कॉंपलीमैंटरी जीन peng centimeter sind tadi रेशियो करेशियो 7 आइन रेशियो सेवन एक ब्रीजिए आपके परके सेवन और स्वन यहारा के वज़ टिक डूप्लीएट डूपलीएट गीद में क्या था डॉनों में से कोई एक जीवी काम कर रही ती तो रेश्ययşa क्या था सब्सक्राटr ट्रेउयूर dominant epistasis चौथा आपने देखा recessive epistasis dominant epistasis का example क्या था cucurbita people recessive epistasis का coat color of mice dominant epistasis का ratio क्या था 12 ratio 3 ratio 1 और recessive epistasis का 9 ratio 3 ratio 4 9 ratio 3 ratio 4 यह सब रटा हुआ होना चाहिए with example ठेक है with example और with ratio मंडे को सारी चीज़े सुनूंगा सब कुछ एक जीन एक एक का ratio दिखो मैं बता हूँ अगर नहीं बढ़ोगे ना भी तो समझ में नहीं आने से रहा यह समझ में नहीं आएगा बहुत असान चीज़े हैं पर यह सारी चीज़े समझ में नहीं आएगी और कुछ ratio आपको directly कॉलेबरेटर जीन 9331 तो यह सारी चीज़े ज्यात कर लेना इन सब चीज़ों के बारे में जानने की ज़रूरत नहीं है एक बार supplementary genes का ratio पूछा गया था इससे ज्यादा इसमें से पूछा नहीं गया है तो मंडे को अभी तक हमने genes की बात की अभी तक हमने बात की की genes की quality के बारे में अभी तक हमने जितनी चीज़े पड़ी genes की quality पड़ी मैंने यह नहीं कहा कि तुम्हारे पास 5 में से चार gene आ जाएंगी तो अब हम gene की quantity पड़ेंगे मेरी हाइट 170 cm किसी की हाइट 190 cm हो सकती है मेरा IQ 110 है किसी का IQ 170 हो सकता है तो यह IQ intelligence, height, body का color यह सब किस बात पर depend करता है gene की quality पर नहीं depend करता gene की quantity पर depend करता है तो next class में हम बात करेंगे कि gene की quality के बजाए gene की quantity की think quantitative analysis of the genes think.